यह आज का मेरा वीडियो है अगेन एक वन मन्थ रिव्यू ऑफ दिस प्रोड़क्ट गुटाउन सी सो लास्ट वीडियो में आपको पताया था कि मैं गुटाउन वन थाउजन नहीं यूज कर रही हूं काफी मन्से तो मैं क्या यूज कर रही हूं सो मैंने लास्ट वन थी लेना स्टार्ट किया है गुलूटाउन सी और मुझे वन मन्थ कंप्लीट हो गया है फर्स्ट ऑफ जून को आज एट्थ ऑफ जून है सो एडी उपर हो गया है इसके रिजल्स पर आपको बताना चाहती हूं कि बहुत ही अमेजिंग है लिटरिली मुझे बहुत ही अच्छा लगा क्योंकि इसमें विटामिन सी का कंटेंट बहुत जादा है इसके अलावा मैं इसको ऐसे ही नहीं लेती मैंने पहले भी बताय था कि मैं इसके साथ लेती हूं यह है स्कॉर्जी अब पहले के लेमन फ्लेवर में आया करता था अब औरेंज फ्लेवर में भी आने लग गया है सो या मुझे लेते हुए सेकिंड मन्थ स्टार्ट हो गया मेरा वन मन्थ कंप्लीट हो गया और आप खुद देख सकते हैं मेरे प्रीविएस वीडियो में मेरे स्किन के हालत बहुत ही बेकार हो रखी थी यह बहुत हालत खराब थी अब भी आपको दिख रहा होगा कि नैचरल गलो है मैं यह पूरा वीडियो नैचरल लाइट में ही शूट कर रही हूँ सो आपको दिख रहा होगा कि काफी natural glow है कोई makeup नहीं है कुछ नहीं है क्योंकि मतलब makeup होता तो सारी चीज़े तो दब रही होती ऐसे ही देखके समझ में आता makeup है कि नहीं है सो makeup कुछ भी नहीं है सर्फ और सर्फ sunscreen लगाया हुआ है बाकी makeup कुछ भी नहीं है and second thing मुझे इसका review देने के अलावा साथ में ये भी बोलना था कि बहुत से मुझे youths के youngsters के comments आते रहते हैं जो कि 20 से जिनकी age कम है 25 से जिनकी age कम है कि हम glutathion supplement ले सकते हैं कि नहीं ले सकते हैं so especially जिनकी age 20 से कम है मैं उनको कहना चाहूंगी कि please आप glutathion के supplements या कोई से भी supplements आप नहीं ले तो better होगा it's better कि आप उसको natural resources के थू ले जैसे कि बहुत सारे vegetables में भी glutathion होते हैं like cabbage हो गया आपके cauliflower हो गया इन सब में आपको natural glutathion मिलता है इसके अलावा आपकी जो pulses होते हैं मसूर की दाल उसमें भी natural glutathion होता है तो आप ये सारी चीजे लेकर natural glutathion आप consume करें उससे आपको अपनी skin में काफी effect पता पड़ेगा इसके अलावा आप vitamin C का consumption करें जो आपकी body में already जो glutathion present है वो उसका level increase करने में आपको help करेगा आप vitamin C कैसे ले सकते है natural form में obviously citric fruits के थूँ आप orange खाईए अपने खाने में आप थोड़ा से lemon लीजिए daily curd लीजिए and curd में आपको lactic acid भी मिलेगा vitamin C भी मिलेगा तो आप curd भी लीजिए fresh curd खाईए कभी भी खटी दही मत खाईए morning में खाईए खाली पेट without salt, sugar और बिना किसी मसाले के आप खाईए और अगर आपको salt खाना भी है ना जैसे curd में तो आप उसमें rock salt यूजिए या फिर black salt यूजिए plain salt तो white salt कभी मत यूजिए उससे उसके जितने भी bacterias होते हैं good bacterias वो सब खतम हो जाते हैं उसके effects so आप healthy diet अभी आप follow कीजिए ऐजा नहीं है कि आप supplements लेंगे तो आपको healthy diet follow नहीं करनी है supplements के साथ भी आपको healthy diet follow करनी है और साथ ही साथ आपको पानी खुब सारा पीना है तो यह सारी चीज़ आप करिए follow करिए अपनी daily routine में तो आपको अपने आप अपनी skin पे उसके complexion और texture में आपको effect समझ में आएगा okay और मैं आपको कम age में सारे supplements लेने के लिए क्यों मना कर रही हूँ वो इसलिए क्योंकि आपकी body हमारे जो body होती है न सारे minerals vitamins naturally बनाती है तो जो यह natural बनने का जो process है वो after 2025 कम होने लगता है body में in fact 25 के बाद में depletion start होने लगता है glutathion level का depletion start हो जाता है गिरना शुरू हो जाता है बनने के बजाए इसलिए हम supplements उस condition में ले सकते हैं क्योंकि वो हमारे लिए beneficial होगा बट अगर आप अभी इसको कमेज में ही लेना start करेंगे तो आपकी body जो natural lutathion बनाती है वो धीरे धीरे बनाना बंद कर देगी समय से पहले तो समय से पहले कुछ भी चीज करना अच्छा नहीं होता और ऐसा नहीं कि आप उसको लेने में जादा ही देर कर दें पर हर एक चीज का एक particular time होता है तो आप अभी इस सारी चीज़े मत लीजे अभी आप नाच्रल चीज़े जितना हो सके आप अपने आपको नाच्रल ही उतना हेल्दी बनाई अपनी बोडी को इन फेक्ट मैं आपको अपने खुद के बारे में बताती हूँ वेन आई वस 20 2018 ऐसे जब में थी तो इन फेक्ट हमको 16-17 की एज में ही हमारी एक मैम थी उनकी स्किन काफी अच्छी थी तो सारी लड़कें उनसे पुछती थी कि मैम आप क्या करती है तो उन्होंने बताया था कि वो डेली मॉर्णिंग में खाली पेट एपल खाती है तो एपल इस लाइक की एपल के लिए बोला भी जाता है एपल इन डे में कीप्स डॉक्टर अवे सो एपल इतनी हेल्दी फ्रूट होती है तो मैं भी वो एपल जो है अपनी डेली डाइट में खाली पेट लेना स्टार्ट कर दिया मैंने और काफी सारा पानी पीना स्टार्ट कर दिया था धीरे धीरे मैंने अपनी डाइट को इंप्रूफ करना शुरू किया जब मैं कॉलेज में आई तब मैंने अपनी डाइट में खाली पेट एपल तो मैं खाती ही थी बट उसके हाफ एन आर बात मैं क्या करती थी breakfast जब लेती थी तो मैं उसमें एक या दो egg white egg का yellow party, egg white का मैं omelette बना कर खाती थी उसके अलावा मैं daily jogging भी कसके करती थी तो ये सारी चीज़े क्या होती कि जितना sweating होता है उतने सारी गंदगी हमारी body से बहा नीकलती in fact अभी मैंने अपने जो skin की texture इंप्रूव करने में केवल gluten 1000 का gluten sorry gluten C का ही केवल हाथ नहीं है vitamin C supplements का ही हाथ नहीं है मैं daily मैंने अपनी routine को थोड़ा ठीक किया you know quarantine के time में थोड़े lazy सो हो जाते हैं हमको time नहीं मिलता है तो मतलब time होते हुए भी time नहीं मिलता है इस तरीके का और घर के काम तो ठीक है बढ़ी गए सब के सो मैंने अपनी थोड़ी रूटीन को ठीक किया डेली एक्सराइज अगेन मैंने स्टार्ट किया तो इन सारी चीजों से भी मेरी स्किन टेक्श्चर में स्किन में काफी इंप्रूब्मेंट हुआ है देखिए ये सारी चीज़े ऐसे जट से होने वाली चीज़े नहीं है इन सारी चीजों के लिए थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि हमने बर्बाद करने में भी तो भरपूर टाइम लिया यह न चॉकलेट्स खाके, कॉफी पीके, सारी अनहल्थी डाइट फॉलो करके तो उसका इंप्रूब करने में भी थोड़ा टाइम तो लगेगा तो यह सारी चीज़े एक तरफ तो मैं अपनी डाइट आपके साथ डिसकस कर रही थी मॉर्निंग में खाली पेट एपल, दैन उसके बाद हाफ एन आव बाद आपको लेना है अपना ब्रेकफास्ट वित अन ओमलेट अगर आप नॉन वेजिटेरियन है तो और अगर आप नॉन वेजिटेरियन नहीं है प्यूर्ली वेजिटेरियन है तो आप उसमें कर्ड यूज कर लीजे कर्ड भी इस चिनले बहुत अच्छी होती है विदाउट सॉल्ट यूज कीजिए विदाउट शूगर यूज कीजिए ठीक ब्लेट फ्रेश कर्ड उसके अलावा अप क्या कर सकते हैं आप अपनी नाइट में डेली मिल्क पीजिए मिल्क आपकी स्किनले बहुत अच्छा था लेकिन अगर आपको acne की problem है especially आपको अगर अगर adult acne की problem है या फिर आपको अपके hormonal acne की अगर issues है तो आप cow milk तो मत ही लीजे उसके बदले आप almond milk ले सकते हैं क्योंकि cow milk जो होता है वो कहीं ना कहीं आपके hormones को भौछ जादा effect करता है सो इसलिए मतलब effect क्या करना कह सकते हैं आपके hormones को imbalance कर सकता है सो आपको अगर acne की problem है, adult acne की problem है या hormonal acne की problem है सो प्लीज आप cow milk तो मत ही लीजेगा उसके बदले आप buffalo का milk ले सकते हैं उसको भी आप थोड़ा avoid करें, it's better कि आप almond milk के तरफ ही जाए और या friends, so मेरा वीडियो जो है यहीं पर ही मैं खतम करती हूँ, hope आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगा हो अगर मेरा यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज इसे like, share and subscribe कीजे मेरे channel को ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए, so till my next video, bye bye, take care